मैं मेजर जनरल सट्पीर सिंग सेना मैडल अपने साथियों के साथ चंतर मंतर से देशवासियों कुछ इंफिरमेशन देना चाहता हूँ आज मैं बात करूँगा कि हम पिछले इतने दिनों से जरकार से प्रोटेस्ट मुव्मेंट चला रहे हैं आपड़ करके कि हमारे साथ जो इंसाफ हम चाहते हैं जो आपकी स्कीमेशन हैं उसको गराउंड पे असली रूप पे रागूँ करें हमारे डो डों चाहते हैं उनको हम चाहते हैं कि सरकार उनको असली तरीके से लागूँ सबसे पहले है One Rank One पेंशन वन रेंक वन पेंशन हमारा फर्स्ट उब्जेक्टिव है लेकिन ओवर आल हमारी मुव्मेंट का जो एम है वो यह है रेस्टोरेशन आप रस्पेक्ट हमारे को जस्टिस और हमारा स्टेटिस जो 15 अगस्त 1947 में जब देश अज़ाद हुआ वो पहाल किया जाए यह हमारे में उब्जेक्टिव है उसके अंदर हमें सबसे पहले हम सब ने डिसाइड किया कि जो आज की जो पेंशन है वो सभी पिछले रटाइरीज को उस रैक और उस यह जब सब इसको मिल जानी चाहिए कि सरकार ने माना इस कॉंसेप्ट को एक्सेप्ट किया लेकिन लागू करते हुए उसमें बहुत सी बसंगतिया डाल दिया हमारा दूसरा रेक्वार्मेंट है हर एक वरक का अपना अपना कमिशन बना हुआ है जांके बात किसी कर सकी हमारे फोजियों का कोई ऐसा कमिशन नह जिसका हैट चेर्मेंट भी एक सर्विस्मेन हो और उसके सभी मैंबर्स भी एक सर्विस्मेन हो सरकारों ने इसका जरुरत समझी लेकिन आज तक गराउंड पे लागूं नहीं किया है तीसरी बात सो इंपोर्टन थी है वो है सरकार में बहुत पहले हमें बताया कि हम सभी को सभी defense personnel को साथ साल तक दूसरी नौकरी देगे through the act of parliament assured second carrier till the age of 60 years to every defense personnel through the act of parliament ये बोला नेकिन ground पे लागू नहीं किया ये हमारी ज़रूरताई है फिर lastly is status नो क्या है हमारा status हर रोज सरकार और जो बाबू ब्रोक्रेशी है इनका पॉलिटिको ब्रोक्रेटिक मैं तो यही कहूंगा स्कीमिंग और नेक्सिस जिससे फॉच को हर रोज टीक्रेड किया जा रहा है डाउन ग्रेड किया जा रहा है जैसे कि जब देश हजाद हुआ तो जो हाइस्ट रैंक पॉलिस इन अ इन डिस्ट रस एक्वल्टिक्स्ट रवज एक्वलन ट्रेड रच ब्रोक्रेड वो मिजाइल चलाता है, वो सभी तरह का अधुरिक वेपन सिस्टम चलाता है, उसका ग्रेट पे केवल 2000 और एक प्यून का ग्रेट पे 22 और प्याव, उससे भी नीचे, क्या ये हमारे देश का ग्रेड़िट फिंग है? सिकनली, हमारा सुपधर मेजर साथ, जो सीनियर मोस्ट क्लास टू ग्रेट अफसर है फोच का, उसको इक्विलेंट कर दिया सिविलियन क्लास थुरी के ब्रापर, और उसका उन्होंने देग्रेड कर दिया, इसी तरह, हमारा नायब सुपधार साथ, जो ग्रेड़िट क्लास ट स्कार्ट होता है, उसका ग्रेड पे 4,000 रुपया, उसी के लेवल में, इवन सेंट्रल पुलिस ओर्गनाइजेशन थे प्सेटर, उनका ग्रेड पे 45 और अरे क्यों ग्रेड कर रहे हैं अपने सिपाईयों को, क्यों डिग्रेड कर रहे हो सोल्जरिंग को, यह आप सभी को आने जाने कर रहे हो, खिर बोलोगे कि इंटेलिजेंस यह हो गया, इंटेलिजेंस वह हो गया, तो यह बहुत इस्यूज है, तो यह अगेन मैं रिपीट करता हूँ, कि हमारा रेस्पेक्ट, हमारे साथ चस्टिस और हमारा स्टेटस को जल्दी से जल्दी शरका अगेन बहाल के लिए, दूसरी बात हमारे जो वन रेंक, वन पेंशन, एक सर्विसमें कमिशन, हमारी सर्विस, साथ साल तक दूसरी थूदा एक्ट अपरलियमेंट और हमारे जो विडोस और रिजर्विस्ट, जो आपने आउट कर दिये थे, उनका जो प्रेज है वो एक स् कमिशन आप बनाते हैं, उसमें हमारा एक सर्विसमें या सर्विंग सोल्जर्स का ऑफिसर्स, जेश्यो जमान मेंबर, एक सरूरी है, नहीं तो कोई फैदा नहीं है, क्योंकि वो जो मर्जी पास कर दे, जैसे कि सेवंथ में कमिशन में हम गए, और जब डेलिबरेशन हुई तो वहाँ एक मेंबर थी, आप वन रेक वन पेंशन मांग रहे हो, ओवर आवर डेड़ बोडी, अरे ये ये वर्ड्स कह रहे हैं, अच्छी बात है, बाद में आप उसको इसको कर रहे हो, इसी तरह सेकृर्टिस कही, उन्होंने भी ऐसे लफज बोले गए, हमें तुक होता है, सोल्जर इस देश का सिपाई है, देश को वो प्रोटेक्ट करता है, देश पुरा अच्छी नींच होता है, क्योंकि आपका सिपाई सरहदों पर मापूज रखता है पुरे देश को, आप इसको इज़त दें, आप इसको इनसाफ दें, आप इसको डू स्टेटस दें सोस यही मेरा क्याना है, भारत मत की जैहिं! जैहिं!